हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। गर्म चावल में आपने कभी इस तरीके से डिटरजेंट पाउडर को डाले हैं? ऐसे ही कुछ छोटे छोटे tips शेयर करूँगी, उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को काम आएगा। तो चलिए आज का फर्स्ट टिप हम देख लेते हैं। पहला जो tips है फ्रेंड, इस तरीके का जो स्कूल का बच्चों लोगों का शू होते हैं ना, कई बार बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाते हैं और पॉलिश करने की जो काली है, इंक है, ख़त्म हो जाते हैं। तो इसके लिए आप ये छोटा सा tips अप्लाई कर सकते हैं। एक बर्तन में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल, उसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा उजाला। फिर अच्छे तरीके से दोनों चीज़ों को हम मिक्स्ड करेंगे इस तरीके से। ये जो मिश्रण जब अच्छे तरीके से मिक्स्ड हो जाएगा, फिर एक कपड़े या कॉटन की मदद से हम शूज़ के ऊपर इस तरीके से लगाएंगे ना, सारे जो गंदगी एकदम पालिश की तरह हो जाएगा। कई बार होता है जो हमारा इमरजेंसी टाइम हो, हम मार्केट से शूज़ को पॉलिश भी नहीं कर सकते, तो इसके उस टाइम आप ये tips अप्लाई करेंगे ना, आपका जो शूज़ है कोई देखकर बता ही नहीं सकता जो ये tips अप्लाई करके आप शूज़ को क्लीन किया है। देखिए कितना सुंदर चमक आ रहा है और कोई भी ऑयल या आपका उजाला नहीं आएगा हाथों पर। तो ये छोटा सा tips अगर ज़रा सा भी आप लोगों को अच्छे लगे ज़रूर आप लोग ट्राई करके देखिएगा। अगला जो tips है, हमारे घर में जो इस तरीके का मसाला का पैकेट हम लेकर आते हैं ना, कई बार होता है क्या, कुछ मसाला हम डिब्बे में भर के रखते हैं और पैकेट में कुछ रह जाते हैं। अगर इस तरीके से खोला रखेंगे ना, इसके अंदर हवा जाकर मसाला ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा दिन तक अच्छा नहीं रहेगा। इसके लिए ना आप एक चम्मच को, हैंडल को थोड़ा सा गर्म कर लीजिएगा। मसाला का पैकेट जिस हिस्से में हमने काटे हैं उस हिस्से में इस तरीके से चम्मच को, गरम चम्मच को आप इस तरीके से रखेंगे ना, एकदम से सील हो जाएगा या टाइट हो जाएगा, मसाला आपका नहीं बाहर आएगा और हवा भी नहीं जा पाएगा, जिसके कारण आप सालों साल रख पाएंगे, चीज़ों को ख़राब नहीं होगा। हमारे घर में जो इस तरीके का बेसिन होता है, सिंक होते हैं ना, कई बार इतना ज़्यादा गंदा हो जाते हैं, देखने में बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है फ्रेंड। इसके लिए आप छोटा सा एक काम अप्लाई कर सकते हैं। हमारे घर में जो गेहूं का आटा होते हैं ना, थोड़ा सा आटा आप डाल दीजिएगा। अगर घर में कोई कीड़ा लगा हुआ आटा है तो मत फेंकिएगा, इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फिर एक नॉर्मल स्कॉच बाइट की मदद से इस तरीके से एक दो सेकंड के लिए घिसेंगे ना, आपका जो सिंक हो है, गंदा सा गंदे सिंक एकदम से नए जैसा चमक आ जाएगा। मैं आप लोगों को धोकर दिखा रही हूँ फ्रेंड, रिज़ल्ट आपके सामने ही है। पहले आपने देखे थे कितना ज़्यादा गंदा था, आप देखिए कितना सुंदर क्लीन हुआ है। अगला जो tips है, हमारे घर में इस तरीके का जो फ्लक्स हम यूज़ करते हैं, जिसमें हम चाय रखते हैं या दूध वगैरह रखते हैं, बैड स्मेल भी आते हैं, इसके अंदर आयरन भी जम जाते हैं।
इसको क्लीन करने के लिए, बैड स्मेल रिमूव करने के लिए एक छोटा सा tips अप्लाई कीजिएगा। इसके अंदर थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा वाइट वाला विनेगर और थोड़ा सा न्यूज़पेपर आप इस तरीके से डाल दीजिएगा। छोटे छोटे करके न्यूज़पेपर को डाल दीजिएगा तो बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, इसका जो ढक्कन है, ढक्कन को हम बंद करेंगे। फिर इसको इस तरीके से हिलाएंगे और एक दो सेकंड के लिए हम इसको रख दिए थे। फिर देखिए इसके अंदर से कितने सारे गंदगी निकल आएगा। हमारे अंदर जो न्यूज़पेपर है, मैंने यहाँ पर एक स्टिक डालकर इस तरीके से घिस रही हूँ। सारे गंदगी आराम से फ्रेंड क्लीन हो जाएगा और हमारा काम भी आसान हो जाएगा। फिर पानी से धोकर दिखा रही हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड, रिजल्ट आपके सामने ही है। छोटा सा tips है, ज़रूर आप भी ट्राई करके ये tips देखिएगा, आपको ही फ़ायदा होगा। अगला जो tips है, हमारे घर में जो चाय पीने का कप होते हैं ना, कई बार होता है क्या फ्रेंड, कप बहुत ही ज़्यादा निशान आ जाते हैं। जो हमने न्यूज़पेपर, नमक और वाइट विनेगर का मिश्रण से फ्लक्स को क्लीन किया है ना, उस मिश्रण से आप कप को भी क्लीन कीजिएगा तो आपका जो कप है बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। सारे अंदर जो निशान है एकदम से चला जाएगा। देखिए इस तरीके से घिसने के बाद मैं नॉर्मल पानी की मदद से आप लोगों को क्लीन करके दिखाऊंगी। क्लीन करने के बाद आप देख सकते हैं कितना सुंदर क्लीन हुआ है फ्रेंड, एकदम से चकाचक नए जैसे है ना। कमाल का tips, आप भी ये tips ट्राई करना। अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने एक कटोरी में हल्दी पाउडर, नमक और मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, सारे मसाला को डाल दिए हैं। फिर धनिया पाउडर डालकर थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिक्स करेंगे। कई बार हम पाउडर मसाला यूज़ करते हैं, खाने में अच्छा नहीं लगता है। अगर एक दो मिनट के लिए भिगो कर रखेंगे तो सब्जी खाने में अच्छा लगेगा। मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख दिए है। कढ़ाई में पानी डालकर इसके अंदर डाल रही हूँ नमक और हल्दी। फिर अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसको हम कैसे कहाँ पर यूज़ करेंगे, जब भी हम पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाते हैं कई बार गैस एसिडिटी हो जाती है। अगर इस तरीके से नमक वाला पानी में हम पत्ता गोभी को थोड़ा सा बॉयल कर लेंगे ना, इससे क्या होगा, पत्ता गोभी का खाने से जो गैस एसिडिटी होता है वो नहीं होगा। इस तरीके का जो फ्रूट्स होता है शुगर केन, कई बार हम खरीद कर रख देते हैं, एकदम से रस सूख जाते हैं। इसके लिए ये छोटा सा tips आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी कपड़ा या तवा ले ले लीजिएगा, फिर उसको भिगो कर ले लीजिएगा। इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे ना, दस बारह दिन के लिए ये ताज़ा रहेगा, रस इसके अंदर रहेगा। जब भी हम नींद से जागते हैं कई बार हमारे पैरों तले बहुत ही ज़्यादा दर्द करते हैं या घुटनों के नीचे मांसपेशी में दर्द होते हैं, तो ये सुबह उठने के समय इस तरीके कोई भी लकड़ी का एक चीज़ लेकर इस तरीके से घिसेंगे ना या मसाज करेंगे इस तरीके से रोल रोल करके, तो आपको आराम मिलेगा। घुटने का दर्द हो या पैरों के तले का जो दर्द हो वो ख़त्म हो जाएगा। ये आजमाया हुआ tips है, आप खुद ट्राई कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हमारे घर में इस तरीके का जो तंबे पीतल का ग्लास होते हैं, कई बार बहुत ही ज़्यादा ये बुरी हालत में रहते हैं, निशान आ जाते हैं। तो दही तो हम सभी लोग ही खाते हैं। इस तरीके का पैकेट वाला जो दही होते हैं ना, खाने के बाद फेंक देते हैं। इसके अंदर बहुत सारे दही लगे हुए रहते हैं। दही को इस तरीके से नॉर्मल तरीके से घिसेंगे ना, कोई भी कॉस्बाइट कुछ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस तरीके से कुछ टाइम घिसने से ही देखिएगा आपका तंबे का या पीतल का जो बर्तन हुए फ्रेंड एकदम से क्लीन हो जाएगा। देखिए कुछ टाइम घिसने के बाद मैं आप लोगों को धोकर दिखा रही हूँ रिज़ल्ट। देख सकते हैं कितना सुंदर रिज़ल्ट हमें मिला है। छोटा सा tips है, ज़रूर आप भी ट्राई करके देखिएगा, आपको भी इतना सुंदर अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और आपको मेहनत करने की फ्रेंड कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगला नेक्स्ट टिप चलिए फ्रेंड हम देख लेते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, जब भी हम चावल पकाते हैं उसका जो मार होते हैं ना चावल का, कई बार हम फेंक देते हैं। मार जब भी गर्म रहते हैं उस मार को हम यूज़ कर सकते हैं। चावल के मार में, गर्म मार में मैंने डाल दिए हैं डिटर्जेंट पाउडर। फिर क्या करेंगे, अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स्ड कर लेंगे। इस तरीके से बढ़िया तरीके से हमें इसको मिक्स्ड करना पड़ेगा। फिर हमारे घर में ऐसे बहुत सारे गंदे कपड़े होते हैं फ्रेंड्स, सभी के पास वॉशिंग मशीन नहीं होते हैं। गंदे कपड़े को कई बार क्लीन करते हैं गर्म पानी करके, इससे गैस खर्च भी होता है और हमारा जो इस तरीके का मार होते हैं ना वो क्लीन करने में कपड़े बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। इस तरीके से आप आराम से कपड़े को क्लीन कर पाएंगे, आपका कोई भी गैस खर्च भी नहीं होगा और आपका कपड़ा बिना मेहनत किए हुए ही बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। अगला जो tips है फ्रेंड, हमारे घर में इस तरीके का जो बैग रहते हैं ना, कई बार क्या होता है फ्रेंड, इस तरीके का बैग का जो चेन वाला पार्ट है कई बार खोलने जाए बंद करने जाए बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है फ्रेंड खोलने में बंद करने में। कई बार ज़ोर से खींचते हैं तो हमारा चेन जो है टूट जाते हैं और नए वाला चेन हमें लगाना पड़ती है, जो बहुत ही ज़्यादा पैसा हमारा खर्च हो जाती है। इसके लिए आप एक काम कीजिएगा फ्रेंड, हमारे घर में जो साबुन होता है ना, कोई भी छोटा सा एक साबुन ले लीजिएगा, इस तरीके से घिसेंगे ना तो देखिएगा आपका जो चेन है एकदम से स्मूथ हो जाएगा और आपका चेन टूटेगा नहीं और नए वाला चेन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बोल सकते हैं घंटों का आपका मेहनत नहीं होगा, पैसे का भी बचत होगा।